नमस्कार जै हरियाना टीवी चैनल पर स्वागत करता हुआ करम विर्शार सर आज मैं बता दूं गाउंस लेंपूर के अंदर भवे जागन होगा और यहां पर जो माता का जो जागन रखा गया है वो श्री प्रेम भगजी ने यहां पर आयुजक करता रहे और उनसे भी हम कु नमस्कार सर कुछ बोलिएगा आपका नाम बता दी यह पबली को अजी ओके तो आपने यहां पर जागन रखा माता का तो कितना अच्छा लग राको यह बता अच्छा और क्योंकि दूसरी जो अन्य पबलीक उनको भी अच्छा लगेगा क्यों क्या लगता प्रेम जी तो जागन के माधिन से मिल पाएंगे और लोगों की सर्दा भी काफी है हमारे गुरुजी है प्रेम बगत जी इनके आशिरवाद से हमारे हर कारिय बनते हैं तो देखे गाउं के आजाद सिंग है मेरे साथ में तो उनसे भी मैं बात करना चाहूँगा जी बाइजी नमस्कार क् का मंद्रे और पाधंजी नमस्का शेवटर है तो आज आपके गाउं के इंदर जागन है तो कितनी खुछी हो रही है तो कुछ यूज दा जागना चाहिए तो कुछ अब की बार अच्छा अनगा हमारे प्रेम को वहां थी और हमारे इस सभाटी तभी के दिल में सयोग है हमारा अमरे गाहों का सब्सक्राइब है इस जागत में तो हम भी कुछ सयोग कर रहे हैं जी तो देखिए यह आप सीजी तस्वीर देख पारें जा हरियाना टीवी चैनल क के माधिन से गाउं शलेमपूर से और कुछ अन्य भी युवा साती मोजूद है क्यों ने उनसे बात कर ली जाए ग्राउंड रिपोर्ट दिखा रहा हूं जाहे है हरियाना टीवी चैनल के माधिन से आप कुछ क्या बताना चाहेंगे गाउं शलेमपूर के बारे में कि आज आपका गाउं में भवे जागन हो रहा है और बंडारा वाजो माता का क्या कुछ कहना चाहेंगे आप इस भी से सर ऐसा है जैसे यह चोटा मंदरी भी बगदी की देन है जी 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 जितने भी जागन होई है जी और आज भी बहुत बड़ा जागन होने वाला है वो भी याज चाहां से शाड़ी आठ होजे के करीब शुरू हो जाएगा और बहुत ही अच्छा काम किया बगदी ने और गामकावी नाम रोसन है तो सारा सब कुछ सी कुछ साब की बाद तो गामका स्यों है ने पिछे सारा काम बगदी के लिए निकिया है आप देखें आप देखरें ज कुछ से जो जागन होना था वो नहीं हो पाया था और इस वज़े से अब रगुलर से जागन के मातक जी कि आपको देखने के मिलेंगे आप देखरें जय हर्याना तीवी